असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ अमिरुला गवरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल टॉप हर्बल रेमडीज पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लेकर आया है एक बहुत ही बेतरिन यूणानी मेडिसिंस का रिविव लेकर आया हूँ जिसका नाम है शर्बत मुसफी खास दोस्तों यह एक बेतरिन यूणानी मेडिसिंस है जो यूणानी विदा हर्बल रेमडीज का बना हुए है जिया हमदर्द की साफी की तरह एक सीरफ है और मुशफवी खास यानी खुन को साफ करने वाली यहीं तरह वाम में बुलड प्यूरी फायर है। मुश्वी खास को सूगर डाइपड़िज के वरश इसे नहीं ले सकते हैं क्योंकि इसमें सुगर को मिलाकर बनाये गह है दोस्तों मुसफ़ी खास खासतवर से खुण को साफ करने वाले यूनानी की पेटेंट मेटसीन है दोस्तों आज किस वीडियो में आप जानेंगे सरबत मुसफी खास के फायदे और इसको कैसे इस्तिमाल करें और इसकी कितनी डोज लेना है कीमत वगएरा की पूरी जानकारे आपको देने वाला हूँ तो इसलिए दोस्तों इस वीडियो पर सुरू से अंतक आप बने रहें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लेस चैनल को सस्क्राइब करते जिए और साथ में पेल आइकन को दबाना ना बुलिए जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके हैं तो चले दोस्तों वीडियो की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सरबद मुशफी खास के नुश्क है यानि की कंपोजिशन की बात दोस्तों इसके अंदर है चोब चिनी कामिला सुरूख नरकचूर बर्गे शास्त्रा निलकंठी बर्गे नीम पोस सफए संदल सुर्ख चिरैता कंद सफए जिसे हम सुगर कहते हैं इन सारी चीजों को मिलाकर दोस्तों इस प्रोड़क्ट को बनाया गया है दोस्तों अब जान लेते हैं शरबत मुशफी खास के फायदे के बारे में तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इसकी क्य युनानी मेडसिंस है जिसे हरबल जड़ी बूटियों से तयार किया गया है दोस्तों यह इसकी बीमारियों में खास तोर से काम में लाई जाती है सुराइसिस जैसी बीमारियों में भी इसका इस्तिमाल किया जाता है शरीर के किसी भी हिस्से में दात का होना लागतार दोस्तों चेरे पर निकलने वाले पिंपल्स दाने या मैलाओं में चेरे पर होने वाली जहाईयां उनके लिए भी इसका खास इस्तिमाल किया जाता है दोस्तों इसके अलामा यह कबज को भी दूर करता है पाचन सक्ति को भी ठीक करता है दोस्तों अगर एक सब्द में कहा जा दोस्तों अब जानेंगे हम इसके इस्तिमाल करने का तरीकipples क्या है दोस्तों इसे पंद्रह एमल सुभश्रम ताजे पानी के साथ या गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए या फिर अपने डॉक्टर की सलाज से या किसी वेद हाकीम की सलाज से लेना चाहिए यह जड़ी बूटी दोस्तों यह जड़ी बूटियों से बनी एक यूनानी मेडिसिंस है अगर सही डोज आप लेते हैं तो इसका कोई भी नुक्सान देखने को नहीं मिलता है दोस्तों अगर हम शर अर्वेदिक धवा दुकान से या फिर ऑनलाइन भी खरीच सकते हैं दोस्तों अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको इस प्रोडेक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप वहां से जाकर बाय कर सकते हैं और अगर आपको लगता है आपक सोचल मेडिया पर भी जूना चाहते हैं आपकी कोई समयस्या है तो आप हमें फेस्बूक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं